नमस्ते आप सब श्रोताओं को। आज आपका एक सौ छियानवे दिन का ईश्वर वरदान। इसमें जाने से पहले आपको स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। लेकिन सच्ची स्वतंत्रता कब आती है? जब हम भ्रष्टाचार से स्वतंत्र हो जाते हैं। आज हमारे भारत देश को तो स्वतंत्रता मिल चुकी है, काफ़ी साल हो चुके हैं। जो देश ने हमें परतंत्र बनाया था, उसने आज हमें स्वतंत्र करके छोड़ के चले गए वो। लेकिन फिर भी आज मनुष्य, आज भारतवासी करप्शन, भ्रष्टाचार से स्वतंत्र नहीं हुए हैं। तो सच्ची स्वतंत्रता तब आएगी जब हम लोभ से दूर हो जाएँगे, जब हम संतुष्ट हो जाएँगे। जो कर्म किया उसका जो फल मिला उससे संतुष्ट, और से तुलना ना करें, ईर्ष्या ना करें, घृणा ना करें, तब जाकर के ये इंसान और भारत देश सच्ची तरक्की पर आगे बढ़ेगा और संतुष्ट होकर के हर किसी के अंदर वो शक्ति रहेगी। क्योंकि ईर्ष्या आपकी शक्ति को खत्म कर देती है, आपकी क्रिएटिविटी को, रचनात्मक क्रिया को खत्म कर देती है, कला को खत्म कर देती है। लेकिन संतुष्टता और अगर आप सेटिस्फाइड हैं हर चीज़ से, तो जाकर के आपके हर एक कर्म आपको ही नहीं लेकिन आपके आजू बाजू जिसको भी आप जानते हैं उनको भी असर करेंगे और अच्छे तरीके से असर करेंगे, जिससे कि आप भ्रष्टाचार को हटा पाएँगे, आप स्वतंत्र हो पाएँगे। साथ ही साथ लोभ, अहंकार, ईर्ष्या, घृणा, नफरत और काम वासना, इससे स्वतंत्र हो जाएँ तो आज भारत देश स्वर्ग बन जाए। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम इस सच्चे सच्चे स्वतंत्रता दिवस को हम इसी तरीके से मनाएँ, अंदर की कमी कमजोरी को हटा करके हम स्वतंत्र हो जाएँ। तो देखिए आज इस वरदान में परमपिता परमात्मा चाहते क्या है हमसे। देखें आज का वरदान। बाबा कहते हैं अपनी अलौकिक रूहानी वृत्ति, अलौकिक इस दुनिया वाली नहीं, दुनिया की इच्छाओं वाली नहीं, वृत्ति मीन्स एटीट्यूड। तो परमात्मा कहते हैं हमारी अलौकिक, अपनी अलौकिक रूहानी, रूहानी मतलब स्पिरिचुअल वृत्ति द्वारा सर्व आत्माओं पर अपना प्रभाव डालने वाले मास्टर ज्ञान सूर्य भवा। या तो आप अपने रंग रूप से औरों के ऊपर प्रभाव डालते हैं, या आप अपने धन से औरों के ऊपर प्रभाव डालते हैं, या आप अपनी कुर्सी की पावर के अनुसार या आपकी पोस्ट पोजीशन के अनुसार औरों के ऊपर प्रभाव डालते हैं। वो सब कुछ लिमिटेड है, कुछ समय के लिए। रंग रूप चले जाएगा, कुर्सी चली जाएगी, धन भी आज है कल जा सकता है, लेकिन जो सच्चा सच्चा जो प्रभाव औरों के ऊपर पड़ता है वह रूहानी, जो कि कोई छीन नहीं सकता, जो कि आपके गुणों के द्वारा आता है। अगर आपके अंदर मधुरता है, सहनशीलता है, उदारता है, तो और लोग आपसे प्रभावित होते हैं। नम्रता है, अहंकार नहीं है, तो और लोग आपसे प्रभावित होते हैं, आपसे डरते नहीं हैं। तो आप फैला क्या रहे हैं, देखें उसको आज परमात्मा विस्तार में कहते हैं, जैसे कोई आकर्षण करने वाली चीज आस पास वालों को अपनी तरफ आकर्षित करती है। चीज ही क्या बात करें, चीज ही छोड़ दीजिए, आप एक छोटा सा बच्चा भी आकर्षित कर लेता है भोलेपन के कारण। उसके अंदर आपके प्रति कोई वैर नहीं है, आपके प्रति कोई घृणा नहीं है, आप किस जात के हो, आप किस जात के नहीं हो, किस रंग के हो, किस रूप के हो, उसको कुछ नहीं लेता। आप स्त्री हो, पुरुष हो, उसको कुछ नहीं लेना उससे। उसका जो प्यार होता है, उसकी जो दृष्टि होती है, वो पवित्र होती है। परमात्मा चाहते हैं कि वैसी ही कोई चीज़ अगर जैसे आकर्षित करती है हमें, तो उसका उदाहरण देते हुए सभी का अटेंशन जाता है, बच्चे पर भी जाता है, और कोई आकर्षित करने वाली चीज़, सोने की चीज़ हो, ज्वेलरी हो, कपड़े हो, आकर्षित करती है फटाफट, है ना। वैसे जब आपकी वृत्ति अलौकिक रूहानी वाली होगी, हमारी वृत्ति औरों से ये ले लूं, उससे क्या फायदा हो, उससे मेरे को कैसे काम निकालना है, ये होगी लौकिक वृत्ति। लेकिन अलौकिक, मैं इसको क्या दूं, क्या लूं नहीं, उसको मैं कैसे सुख दूं, कैसे मैं शांति दूं, कैसे मैं चीजें खरीद खरीद कर नहीं, गिफ्ट दे दे करके नहीं, मैं सच्चा जो होता है अपने शब्दों के द्वारा, अपनी सोच के द्वारा उसको सुख कैसे प्रदान करूं, शांति कैसे प्रदान करूं, वो होगी आपकी अलौकिक, मतलब कि जो कि स्पिरिचुअल होगी आपकी, या आध्यात्मिक वृत्ति, एटीट्यूड। तो बाबा कहते हैं वैसे जब आपकी वृत्ति अलौकिक रूहानियत वाली होगी, स्पिरिचुअल होगी, तो आपका प्रभाव अनेक आत्माओं पर स्वतः पड़ेगा। लोगों को तो आपका धन दौलत देकर के, आपका रंग रूप देकर के तो ईर्ष्या हो सकती है, घृणा हो सकती है, नफरत हो सकती है, है ना, कंपटीशन में आ सकते हैं आपके साथ। लेकिन जो अलौकिक होती है, जो कि स्पिरिचुअल होती है, आध्यात्मिक वृत्ति होती है, जो कि पवित्र होती है, उसके कारण किसी को आपसे ईर्ष्या नहीं होती, घृणा नहीं होती, आपके द्वारा उनको शांति प्रदान होती है, वो निडर हो जाते हैं आपके आसपास, उनको आपके द्वारा ईर्ष्या नहीं होगी, घृणा नहीं होगी, तो वो हल्के मन में हो जाते हैं और मन में हल्कापन महसूस करते हैं। परमात्मा चाहते हैं हम इस प्रकार की वाइब्रेशंस फैलाएं और औरों को भी हम स्वतंत्र करें। किस चीज से? ईर्ष्या से, घृणा से, नफरत से। जितना हम बाहर का श्रृंगार करेंगे, जितना हम बाहरी धन दौलत औरों को दिखाने की कोशिश करेंगे, उतना हम ईर्ष्या फैला रहे हैं इस जगत में, भारत में ईर्ष्या फैला रहे हैं, अपने आसपास में ईर्ष्या, घृणा, नफरत फैला रहे हैं। जितना साधारण जीवन होगा, जितना अलौकिक जीवन होगा, उतना ही आसपास लोगों को आपसे कम डर होगा, आपसे ईर्ष्या कम होगी, आपके घर की वाइब्रेशन अच्छी होंगी, लोगों की नज़र नहीं पड़ेगी आपके ऊपर। सोचिएगा ज़रा, आप उनको कितना इंडिपेंडेंट बना रहे हैं, स्वतंत्र बना रहे हैं चीज़ों से। परमात्मा कहते हैं तो रूहानी, रूहानियत वाली होगी तो आपका प्रभाव अनेक आत्माओं पर स्वतः पड़ेगा। कौन सा वाला? शांति का, और किसी भी प्रकार का डर का नहीं। तो अलौकिक वृत्ति अर्थात न्यारे और प्यारेपन की स्थिति स्वतः अनेक आत्मा को आकर्षित करती है। अलौकिक वृत्ति, इस दुनिया वाली वृत्ति नहीं। तो औरों को क्या मिलता है उससे? आपसे प्यार मिलता है उनको, उनको और आपसे ईर्ष्या नहीं मिलती, घृणा नहीं मिलती, नफरत नहीं मिलती है, कंपटीशन नहीं मिलता है, कंपैरिजन नहीं करना पड़ता है उनको, तुलना नहीं करना पड़ता है आपके साथ में, तो उनको आपसे प्यार मिलता है, इनडायरेक्टली या डायरेक्टली। और साथ ही साथ आप क्या रहते हैं, न्यारे रहते हैं। आप करते कुछ भी हैं, अच्छा करते हैं उनके लिए, लेकिन आपको उनसे कुछ रिटर्न नहीं चाहिए, जिसको हम कहते हैं डिटैचमेंट इंग्लिश में, या न्यारा कहना। तो डिटैचमेंट का मतलब या न्यारापन का मतलब ये नहीं कि आप बात करना छोड़ दें, लेकिन आप उनका भला करें लेकिन उनसे कुछ इच्छा ना रखें, उसको कहते हैं डिटैचमेंट। सही मानने से डिटैचमेंट का ये मतलब है। फिर परमात्मा कहते हैं कि, कि स्थिति स्वतः अनेक आत्माओं को आकर्षित करती है, तो ऐसी आत्माएँ औरों को आकर्षित करती हैं। ऐसी अलौकिक शक्तिशाली आत्माएँ मास्टर ज्ञान सूर्य बन अपना प्रकाश चारों ओर फैलाती हैं, तो सबको उनसे शीतलता, प्रेम, सुख, आनंद मिलता है। और आपकी सोच, आपके थॉट्स ही और को शीतलता, प्रकाश प्रदान करते हैं, सही दिशा दिखाते हैं कि आप ऐसे साधारण भी रह सकते हैं, आप ऐसे सिंपल सोच रख कर भी आगे बढ़ सकते हैं। तो यही चीज़ तो परमात्मा चाहते हैं कि हम फैलाएँ इस भारत देश में और औरों को स्वतंत्र करें ईर्ष्या से, घृणा से, भ्रष्टाचार से। भ्रष्टाचार शुरू कहाँ से होता है? असंतुष्टता से। जब मुझे और चाहिए, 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 और चाहिए, और चाहिए, तो जाकर के इंसान भ्रष्टाचारी बनता है। परमात्मा चाहते हैं कि हम अपने आप को बिल्कुल शीतल बनाएँ और हम औरों से इच्छा ना रखें। इच्छा रखने से हम मैनिपुलेशन स्टार्ट करते हैं, औरों को घुमाते हैं, फिराते हैं और उनकी बुद्धि को हम परिवर्तन करते हैं, अपनी तरफ बनाने की कोशिश करते हैं। किसी और को उनके सामने तुलना करते हैं, उनको चढ़ा देते हैं और को गिरा देते हैं, थोड़ी देर के लिए उनको खुश कर देते हैं हम, उनकी ego को हम सेटिस्फाई कर देते हैं, ईर्ष्या के घावों को भर करते हैं। तो परमात्मा कहते हैं ये भी तो भ्रष्टाचार हुआ, तो ये सब कुछ ना करो, एक अलौकिक वृत्ति रखो, लौकिक नहीं। ये भ्रष्टाचार वाली वृत्ति लौकिक वृत्ति है। इसी चीज को फैला करके हम प्रकाश फैलाएँ परमात्मा का। और आज आप अपना इंडिपेंडेंस डे, स्वतंत्रता दिवस, इस स्वतंत्रता के साथ में जिएँ। मेरा ये शुभ भाव और शुभकामना आपके साथ रहे और आप हमेशा के लिए सुखी, शांत और तंदुरुस्त रहें। ओम शांति।